दोस्तो सब्सक्राइब करें My Smart World YouTube चैनल को और इस घंटे को दबाए हमारी latest technology वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो अगर हम अपने mobile में बहुत सारे movie या फिर गाने या फिर कह सकते हैं कि applications वगेरा अगर जादा रखते हैं तो उससे एक दिक्कत आती है कि हमारा phone का storage तो full होता ही है साथी साथ हमारा mobile में बहुत सारी ये problem होती है कि जैसे की phone hang करने लगता है सही से काम नहीं करता है और हमें लगता है कि हमारा phone कराब हो गया या फिर दोस्तो अगर आप internet यूज करते हो तो जाहिर से बात है internet को आप यूज करते हो उसके बाद उसके history clear कर देते हो और उससे cut करके पूरा close कर देते हो लेकिन क्या आपको पता है कि उसकी जो cookies file है cash file है वो आपके mobile में रही जाती है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पर clean भी करते होगे लेकिन फिर भी आपका वो delete नहीं होता है वो कैसे होगा मैं आज की इस वीडियो में पूरी detail बताने वाला हूँ उससे पहले दोस्तो एक छोड़ा सा काम कर दो इस वीडियो को like कर लो और यहां subscribe करके और bell icon का जो दिख रहा है इस पर click करके all पर click कर लो ताकि जैसी कोई new video प्लिक करो सबसे पहले आपको notification मिल सेगे साथ ही यहां पे नीचे में आना और comment box में आपको यहां पे link देना है यहां से आप लिख दो APP या फिर nice video या awesome video लिख कर ऐसे यहां से send कर दो उसके बाद चलिए मैं आपको बता देता हूँ दोस्तो एक application की जो कर लेना और उसके बाद open करना जब आप open करोगती यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर मुझे दिखा रहा है Facebook इंस्टा यूटूब एमेजोन गेम फ्लिपकार्ट वगेरा बॉप पेडियम वगरा बहुत सारे एप यहां पे अबलेबल है दोस्तों मैं आपको बता इंस्टाग्राम यूज करते हो तो यह भी आपको उतना ले ही लेता है मतलब यह सारे बड़े बड़े फाइल है जो कि आपको सिर्फ 5 MB में मिल जा रहे है इसमें आप लोगिन करके भी चला सकते हो तो यहां से दोस्तों एक प्रॉब्लम खत्म होगी कि हमारे फोन का स्टोर जो होते हैं वो कैसे डिलेख होगे तो उसके लिए दोस्तो आपको सबसे पहले जाना होगा अपने सेटिंग में तो मैं आसा अपने शनिग में चले जाता हूं उसके बाद आ math로 में में जो की मेरा सब्से फर्स्ट पे दिख दिख रह आ है अप ढूंड लेना कि about phone आपका कह है उसके बाद इस पर क्लिक कर लोगे उसके बाद यहाँ पर देख सकते है श्टोरीज नाम का एक option नजरा रहा था है श्टोरीज पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर यह सारा भी calculating यहाँ पर देख सकते हैं calculating दिख रहा होगा अभी यहाँ पर देख सकते हैं cashed file cash data 1.47 GB, यानि कि 1.5 GB का जो है, 1.5 GB मेरे में cash file है, जो कि एक दम फालतू का मतलब है, मतलब हमने जो भी internet यूज किया है, उसका बे मतलब का जो data होता है, वो यह है, तो आपको क्या करना है, इस पे click करके ok कर देना है, और इसके सारे data को clean कर देना है, एक चीज में आपको बता आपके mobile में hanging की problem नहीं रहेगी, आपके mobile का बिलकुली फालतू का storage नहीं फोल होगा, तो ऐसे करके दोस्तों आप अपनी storage भी बचा सकते हो, और साथी साथ आपके phone जो hit होता है, या फिर hang होता है, उन सारी problem से छुटकारा पा सकते हो, तो आई होब दोस्तों वीडियो आप